आज का दिन हमारे समंधों में एक विशेश महत्व रखता है तीज साल पहले आजी के दिन हमारे बीच डिप्लोमेटिक रिलेशन्स पूर्ण रुप से स्थापित हुए थे दोनों देशों के बीच एक नए अध्याय की शुरुवात हुई थी भले ही अध्याय नया था लेकिन हमारे दोनों देशों का इतिहास बहुत पुराना है हमारे लोगों के बीच सदियों से गनिष्ट नाता रहा है जैसा की भारत का मूल स्वभाव है सेंकडों वर्षों से हमारा यहुदी समुदाए भारतिय समाज में बिना किसी भेदभाव के एक सवहार्दपुर्ण बातावण में रहा है और पनपा है उसने हमारी विकास यात्रा में महत्वपुर्ण योगदान दिया है आज जब दुनिया में महत्वपुर्ण परिवर्टन हो रहे हैं भारत इसराइल समंदो का महत्व और बढ़ गया है और आपसी सहयोग के लिए नए लक्ष रखने का इससे अच्छा आउसर और क्या हो सकता है जब भारत अपनी स्वतंत्रता की पचतरवी वर्जगांट इस वर्ज मना रहा है जब इसराइल अपनी स्वतंत्रता की पचतरवी वर्जगांट अगले साल मनाएगा और जब दोनों देश अपने राजनेक समंदों की तीस वी वर्जगांट बना रहे हैं तीस वर्ज के इस महत्वपून पड़ाव पर मैं आप सभी को फिर से बधाई देता हूं मुझे पूरा विश्वास है कि भारत इसराइल दोस्ती आने वाले दशकों में आपसी सहयोग के नए किर्तिमान साबित करती रहेगी धन्यवाद तोदा रब्बा